Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम weekly current affairs में डिस्कस करने वाले हैं आप सभी के साथ 9 से 15 जनवरी 2022 के बीच के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे हैं, तो उनमें से हमने ऐसे क्वेश्चन लिए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आपको इस लेक्चर को अंत तक सुनना है जिससे आप इसका पूरा फायदा ले सकें। नोट्स बना लीजिएगा, पेन कॉपी उठा लीजिएगा और जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को नोट डाउन करते जाइएगा। जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो जरूर नोट करिएगा। दोस्तों, अगर आपको इसका Pdf चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां से आपको इसका Pdf मिल जाएगा जिससे आप आसानी से रिवीजन कर सकेंगे। दोस्तों, पहला प्रश्न डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लास्ट में भी आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों, पहला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाएगा। कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी सक्षम और धूम्र मुक्त राज्य बन गया है? तो दोस्तों, उस राज्य का नाम है हिमाचल प्रदेश। दोस्तों, ये एलपीजी सक्षम और धूम्र मुक्त बनने का राज्य है हिमाचल प्रदेश का कि वहां पर दो प्रमुख योजनाएं चल रही हैं और उन योजनाओं के नाम है उज्ज्वला योजना और गृहिणी सुविधा योजना। इन दोनों योजनाओं के माध्यम से हिमाचल प्रदेश एलपीजी से सक्षम बन गया है और धूम्र मुक्त बन गया है। दोस्तों, बात आई है उज्ज्वला योजना की। तो उज्ज्वला योजना की शुरुआत हुई थी केंद्र सरकार के द्वारा 1 मई 2016 को। कहां से हुई थी? बलिया, उत्तर प्रदेश से। और इसका उद्देश्य ये है कि जो जीवाश्म ईंधन है उसको बढ़ावा दिया जाए और गरीब महिलाओं को फ्री में एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराया जाए। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश की बात आई है तो चीफ मिनिस्टर जरूर याद रखिएगा, जयराम ठाकुर हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने हाल ही में किस शहर में भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो इसका उत्तर होगा हैदराबाद। दोस्तों, हैदराबाद में भारत का पहला ओपन रॉक संग्रहालय स्थापित किया गया है और उसका उद्घाटन किया है किसने? केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने। दोस्तों, ये संग्रहालय किस प्रकार का होगा तो आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। इसमें देश भर से कुछ रॉक यानी चट्टानें मंगाई गई हैं और उस पर कुछ चीजें उकेरी गई हैं और ऐसे फैक्ट लिखे गए हैं उसमें जिनके बारे में लोगों को कम जानकारी है। तो दोस्तों, ओपन रॉक संग्रहालय कहां पर स्थापित किया गया है? हैदराबाद में। और कहां है दोस्तों ये? तेलंगाना में। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने मैनपुर सैनिक स्कूल या मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम पहले सीडीएस यानी chief of defence staff general Bipin Rawat की याद में रखने की घोषणा की है? तो दोस्तों, उस सरकार का नाम है उत्तर प्रदेश सरकार। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने यह फैसला लिया है कि जो मैनपुर सैनिक स्कूल है उसका नाम अब जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा जाएगा। दोस्तों, जनरल बिपिन रावत के नाम पर इसलिए रखा जाएगा क्योंकि 8 दिसंबर 2021 को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई और दोस्तों उनकी पत्नी की भी मृत्यु हो गई। इस प्रकार से 13 लोग शहीद हो गए थे इस हेलीकॉप्टर दुर्घटना में। तो दोस्तों, उनकी याद में जो मैनपुरी सैनिक स्कूल है या मैनपुर सैनिक स्कूल है उसका नाम बदला जा रहा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं, हम सभी लोग जानते हैं। और राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं।
अगला प्रश्न है, किस बैंक ने हाल ही में क्रिकेटर सैफाली वर्मा को अपना ब्रांड एंडोर्सर नियुक्त किया है? तो दोस्तों आंसर है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में ये निर्णय लिया है कि उनके जो ब्रांड एंडोर्सर होंगे वो कौन होंगे? सैफाली वर्मा होंगे। दोस्तों सैफाली वर्मा की बात आई है तो सैफाली वर्मा के बारे में ये रिकॉर्ड है कि टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे कम उम्र की क्रिकेटर हैं। दोस्तों इनके नाम एक और रिकॉर्ड है जिन्होंने सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ा था और ये रिकॉर्ड है सबसे कम उम्र में अर्धशतक बनाने का। तो अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों इसके लेखक हैं जयंत घोषाल। तो राजनीतिक पत्रकार हैं तो कौन? जयंत घोषाल। तो उनके द्वारा ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक को लिखा गया है। इस पुस्तक में इस बात की जानकारी मिलती है कि ममता बनर्जी ने खुद को बंगाल की बेटी के रूप में किस प्रकार से पेश किया है और किस प्रकार से लोगों ने उनको समझा है। और दोस्तों इस पुस्तक में इस बात का भी जिक्र है कि 2021 में ममता बनर्जी ने पश्चिम बंगाल में किस प्रकार से जीत हासिल की है। अगला प्रश्न है, खेलो इंडिया 2023 में मेजबानी के लिए किस राज्य को चुना गया है या मेजबानी किस राज्य को सौंपी गई है? तो उस राज्य का नाम है मध्य प्रदेश। दोस्तों मध्य प्रदेश को अब खेलो इंडिया यूथ गेम 2022-23 की मेजबानी मिल गई है। दोस्तों राज्य सरकार ने इसके लिए 215 करोड़ रुपए का बजट भी स्वीकृत किया है। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान, याद रखिएगा। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। दोस्तों जो खेलो इंडिया यूथ गेम है उनका जो पहला इवेंट हुआ था वो हुआ था 2018 में। अगला प्रश्न है, किस संगठन ने हैतम अलघिस को अपना नया महासचिव नियुक्त किया है? तो दोस्तों जो हैतम अलघिस हैं वो ओपेक संगठन के नए महासचिव बने हैं। दोस्तों ओपेक की बात करें तो यह तेरह पेट्रोलियम उत्पादक देशों का एक संगठन होता है जिसका मुख्यालय है वियना ऑस्ट्रिया में। इसकी स्थापना दिसंबर 1960 में हुई थी। कहाँ हुई थी? बगदाद में, जो कि कहाँ है? इराक में है। दोस्तों ओपेक में तेरह देश शामिल हैं। अब देख लेते हैं कि वो तेरह देश कौन कौन से हैं। सऊदी अरब है, Algeria, Iran, Iraq, Kuwait, Angola और संयुक्त अरब अमीरात, Nigeria, Libya, Venezuela, Gabon, Guinea और कांगो। तो ये तेरह देश ऐसे देश हैं दुनिया में जो कि पेट्रोलियम पदार्थों का उत्पादन करते हैं। तो इन देशों का एक संगठन है जिसका नाम क्या है? ओपेक है। अगला प्रश्न है, आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को बीजिंग में स्थित एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? दोस्तों उनका नाम है उर्जित पटेल। यानी उर्जित पटेल अब एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं। और वो किनका स्थान लेंगे? वो लेंगे डीजे पांडियन का स्थान।
दोस्तों, उर्जित पटेल का तीन साल के लिए कार्यकाल होगा। अब बात आई है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बीजिंग, चीन में। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने कोविड 19 गाइडलाइन के तहत जलीकट्टू के आयोजन को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों, ये जलीकट्टू त्योहार जो है वो मनाया जाता है तमिलनाडु में। दोस्तों, यह एक प्रकार का फेस्टिवल है जो कि ग्रामीण तमिलनाडु में मनाया जाता है, यानी जो तमिलनाडु का ग्रामीण इलाका है वहां पर ये खेल के रूप में मनाया जाता है और पोंगल त्योहार पर आयोजित किया जाता है। दोस्तों, इस फेस्टिवल में या इस त्योहार में या इस उत्सव में क्या काम किया जाता है दोस्तों? इसमें बैलों से इंसानों की लड़ाई की जाती है। तो याद रखना है कि जो जलीकट्टू है वो तमिलनाडु से संबंधित है। अगला प्रश्न है, किस राज्य के गंजम जिले ने खुद को बाल विवाह मुक्त घोषित किया है? तो दोस्तों, ये गंजम जिला है कहाँ? उड़ीसा में। तो उड़ीसा ने जो गंजम जिला है उसको बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया है। दोस्तों, 2020-21 में यहाँ पर 450 बाल विवाह रोकने में मदद मिली है। उड़ीसा की बात आई है तो राजधानी है क्या? भुवनेश्वर। यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? गणेशी लाल। और याद रखिएगा यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है? नवीन पटनायक। तो दोस्तों, जो गंजम जिला है वो कहाँ है? उड़ीसा में है और वहाँ अब उस जिले को बाल विवाह मुक्त जिला घोषित कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इसका उत्तर होगा भरत सुब्रमण्यम। दोस्तों, भारत से पहले यानी कि भरत सुब्रमण्यम से पहले मित्रभा गुहा पिछले साल 2021 में बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे और इकहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे संकल्प गुप्ता। और तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं दोस्तों? भरत सुब्रमण्यम। दोस्तों, एक संस्था है जो कि पूरे विश्व में शतरंज को रेगुलेट करती है, तो उसका नाम है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन, या इसे हम शॉर्ट में फिडे भी बोल देते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 20 जुलाई 1924 को। इसका हेडक्वार्टर जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो इसका हेडक्वार्टर है लोसाने, स्विट्जरलैंड में। दोस्तों, आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है कि आप Studykar को फॉलो कर लीजिएगा और बेल आइकॉन जरूर दबा लीजिएगा, जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अगला प्रश्न है, हर साल वीर बालक दिवस मनाया जाएगा, यानी कब मनाया जाएगा? तो दोस्तों, हर साल अब 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। इसकी घोषणा किसने की है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। दोस्तों, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की जयंती पर उन्होंने ये घोषणा की है कि अब हर साल 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। तो दोस्तों, ये किसकी याद में मनाया जाएगा, थोड़ा सा इस बात पर भी नजर डाल लेते हैं। तो सिखों के दसवें गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह, तो उनके दो पुत्र थे कौन-कौन? साहिबजादा जोरावर सिंह और साहिबजादा फतेह सिंह। तो दोस्तों, इनकी याद में ये वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। दोस्तों, आपको याद रखना है कि जो साहिबजादा जोरावर सिंह हैं और फतेह सिंह हैं, इनको इस्लाम ना कबूल करने के लिए इन्हें दीवारों में चुनवा दिया गया था, तो इसलिए इन्हीं की याद में अब वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। अगला प्रश्न है, आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप के लिए अगले दो साल के लिए किस कंपनी के ने समझौता किया है? तो उस कंपनी का नाम है टाटा ग्रुप। यानी टाटा ग्रुप ने अब आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप ले ली है। दोस्तों, अगले साल यानी 2023 में और इस साल यानी 2022 में जो आईपीएल की टाइटल स्पॉन्सरशिप है वो किसके पास होगी? टाटा ग्रुप के पास होगी। दोस्तों, अब जो आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सरशिप था वीवो, अब वो हट जाएगा और उसके स्थान पर कौन आ जाएगा? टाटा ग्रुप आ जाएगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय युवा दिवस यानी नेशनल यूथ डे किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है 12 जनवरी को। दोस्तों, भारत सरकार ने उन्नीस सौ चौरासी में इस दिवस को घोषित किया था और ये दिन मनाया जाता है हम सबके प्रेरणा स्रोत स्वामी विवेकानंद जी की याद में। दोस्तों, 12 जनवरी अठारह को कलकत्ता में स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था। तो इसी घटना को याद करने के लिए ही हर साल 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या था? रामकृष्ण परमहंस। अगला प्रश्न है, हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किस खिलाड़ी ने खेल के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? तो दोस्तों, क्रिकेट के प्लेयर हैं कौन? क्रिस मॉरिस। तो उन्होंने साउथ अफ्रीका की क्रिकेट से अब संन्यास लेने का फैसला लिया है। दोस्तों, उन्होंने साउथ अफ्रीका के लिए चार टेस्ट, बयालीस वनडे और तेईस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं। इसके बाद उन्होंने अचानक साउथ अफ्रीका के क्रिकेट से सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। दोस्तों, क्रिस मॉरिस ने जुलाई 2019 में साउथ अफ्रीका के लिए अपना आखिरी इंटरनेशनल मैच खेला था। तब से उन्हें किसी भी इंटरनेशनल मैच में देखा नहीं गया था। चूंकि वो आईपीएल वगैरह ये सब खेलते रहेंगे, लेकिन उन्होंने जो साउथ अफ्रीका की क्रिकेट थी उससे संन्यास लेने की घोषणा की है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस देश में अमेरिकी राजदूत के लिए एरिक गॉर्सेटी को मनोनीत किया है? तो दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? जो बाइडेन। तो उन्होंने एरिक गार्सेटी को भारत के लिए अपना राजदूत मनोनीत किया है। अब जैसे ही वहां की जो संसद है जिसे सीनेट बोलते हैं, वहां मंजूरी मिल जाएगी तो जो एरिक गार्सेटी हैं वो भारत के राजदूत बन जाएंगे। और वो किसका स्थान लेंगे? केनेथ जस्टर का। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के मैरीलैंड अस्पताल में डॉक्टरों ने एक मरीज की जान बचाने के लिए आखिरी प्रयास में एक सुअर के दिल का प्रत्यारोपण किया है? तो दोस्तों, ये घटना हुई है अमेरिका में, यानी अमेरिका में एक मरीज को सुअर का दिल प्रत्यारोपित किया गया है? तो दोस्तों वो कौन सी अस्पताल थी? मैरीलैंड अस्पताल। दोस्तों यह जो घटना है यह चिकित्सा के इतिहास में पहली बार घटित हुई है। अगला प्रश्न है, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए लेजेंड लीग क्रिकेट का एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों आंसर है झूलन गोस्वामी। जो लेजेंड लीग क्रिकेट है इसके एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? झूलन गोस्वामी को। दोस्तों लीजेंड लीग क्रिकेट सेवानिवृत्त यानी जो रिटायर्ड क्रिकेटर हैं उनके लिए एक क्रिकेट लीग होती। एलसीसी का उद्घाटन 20 जनवरी 2022 से ओमान के मस्कट में ओमान क्रिकेट स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने घड़ियाल के संरक्षण के लिए ओरंग राष्ट्रीय उद्यान के मौजूदा आकार को तीन गुना बढ़ाने के लिए एक अधिसूचना जारी की है? तो उस राज्य का नाम है असम। दोस्तों असम का जो ओरांग राष्ट्रीय उद्यान है उसके लिए एक अधिसूचना जारी की गई है वहां की सरकार के द्वारा कि अब इसका जो आकार है वो तीन गुना बढ़ाया जाए, क्योंकि अब उसमें घड़ियाल का संरक्षण किया जाएगा। दोस्तों असम ने घड़ियाल के संरक्षण के लिए ओरांग नेशनल पार्क का जो आकार है वे तीन गुना बढ़ाने के लिए अधिसूचना जारी की है। दोस्तों यह जो नेशनल पार्क है यह ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर स्थित है और अठहत्तर दशमलव आठ शून्य वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो याद रखना है जो ओरांग नेशनल पार्क है ये किस राज्य में है? असम में। पासपोर्ट स्वतंत्रता को लेकर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में किसने प्रथम स्थान हासिल किया है? तो दोस्तों आंसर होगा इसका जापान और सिंगापुर। यानी जा, जापान और सिंगापुर ऐसे देश हैं जिनके लोग आ, बहुत अधिक देशों में, दोस्तों 190 से अधिक देशों में बिना वीजा के यात्रा कर सकते हैं, वहां घूम सकते हैं। तो दोस्तों इसमें हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में प्रथम स्थान किन देशों ने हासिल किया है? जापान और सिंगापुर में। दोस्तों भारत का कौन सा स्थान है? तो तिरासीवां स्थान है भारत का, और पिछले साल यह स्थान नब्बेवां था, याद रखिएगा। दोस्तों इराक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान ये जो देश हैं इनका जो पासपोर्ट है वो दुनिया का सबसे कमजोर पासपोर्ट माना जाएगा। दोस्तों अगला प्रश्न है, मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन को किस राज्य सरकार ने डीएसपी पद पर नियुक्त किया है? तो इसका जवाब होगा असम। दोस्तों असम की गवर्नमेंट ने मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन को डीएसपी पद नियुक्त किया है। दोस्तों याद रखिएगा जो लवलीना बोरगोहेन है इन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। ठीक है, असम के मुख्यमंत्री याद रखिएगा हेमंता बिस्वा शर्मा है, तो उन्हीं के द्वारा ये घोषणा की गई है कि जो मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन है उन्हें डीएसपी नियुक्त किया जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्व बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत में वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत लगाया है? तो ये अनुमान लगाया है आठ दशमलव तीन प्रतिशत।
अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए किस मिशन को लॉन्च किया है? तो दोस्तों, उस मिशन का नाम है मिशन अमानत। दोस्तों, पश्चिम रेलवे ने रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी आरपीएफ के साथ मिलकर मिशन अमानत को शुरू किया है। इस मिशन के तहत यात्री अपने खोए हुए सामान को आसानी से ट्रैक करके वापस पा सकेंगे। दोस्तों, अगला प्रश्न है, अभिनेत्री यानी किस अभिनेत्री को हाल ही में बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो उनका नाम है हर्षाली मल्होत्रा। दोस्तों, हर्षाली मल्होत्रा ने काम किया है किस फिल्म में? बजरंगी भाईजान में, जो कि 2015 में ये फिल्म आई थी। तो दोस्तों, उनके अभिनय के लिए और उनके डेडिकेशन के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। कौन सा पुरस्कार? डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022। ये पुरस्कार जो है भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो दोस्तों, महाराष्ट्र के जो गवर्नर थे जिनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी, तो उनके द्वारा ये पुरस्कार किसे दिया गया है? हर्षाली मल्होत्रा को। कौन सा पुरस्कार? डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022। अगला प्रश्न है, अली खान इस्माइलोव हाल ही में किस देश के प्राइम मिनिस्टर के रूप में नॉमिनेट किए गए हैं? आंसर है कजाकिस्तान। दोस्तों, कजाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं कसीम जोमार्ट टोकायव, तो उन्होंने अली खान इस्माइलोव को कजाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर नियुक्त किया है। दोस्तों, कजाकिस्तान की बात आई है तो कजाकिस्तान मध्य एशिया में स्थित एक कंट्री है। नूर सुल्तान उसकी कैपिटल है और तेंगे कजाकिस्तान की मुद्रा है। तो दोस्तों, ये थे Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आपको कुछ प्रश्नों के जवाब देना है, तो आप बहुत ही ध्यान से सुन लीजिएगा। पहला प्रश्न है कि लवलीना बोरगोहेन का संबंध किस खेल से है? और दूसरा प्रश्न है, ममता बियॉन्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है? और दोस्तों, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत का स्थान कौन सा है? तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक Studykar को खबरी ऐप पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो में लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा एक आपके लिए खुशखबरी है कि आप Studykar के खबरी चैनल पर मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का जो Audio Course है उसको आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, ये Studykar की तरफ से आपको गिफ्ट है, तो अगर आप ये गिफ्ट प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक कोड यूज करिएगा STUDYKAR01। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे आप उस कोर्स को फ्री में ज्वाइन कर सकेंगे। आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है हमारा छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह। दोस्तों, आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। और दोस्तों, अगर आप अनअकैडमी पर कोई भी फ्री क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक कोड यूज करना है राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे आप फ्री क्लास का जो फायदा है वो उठा सकेंगे अनअकैडमी पर।
दोस्तों, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप हमारे सभी social media प्लेटफॉर्म जैसे Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Telegram, YouTube, इन सभी पर आप हमें फॉलो कर लीजिएगा और बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।